अगर आप एक कॉम्पूटर यूजर होगे दोस्तों अगर आप डेली बैसेज़ पर अपने का इस्तमाल आप जादा करते होंगे आपने सिस्टम में तो इस वीडियो को वाच करना आपके लिए बहुत ज़रू है दोस्तो ठीक है तो आच पुड़े में मैं आप सभी को कुछ अच पुड़े में हम जानेंगे दोस्तो ठेक कॉम्पूटर यूजर के लिए या फिर एक इंटरनेट यूजर के लिए इस वीडियो को वाच करना भहुत ज़रूरी यह तो यह एक इंफरमेटिव वीडियो है दोस्तोथ तो मेरी रिक्वेस्ट है इसे आप स्टार्टिंग से लिखे इन तक ज़रूर वॉच्च गी जे ठीक है तो आएज शुरू करते हैं अट तो विडियो स्बस्तार्ट करने से पहले मैं आप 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 सबीर को बता देना चाहूंगा दोस्तो एक वीडियो हमने अल्रेडी बना कर रखी है जो कि है all about computer related long forms के उपर मतलब कि हमने अल्रेडी बना कर रखी है दोस्तों आप desktop पर देख पाऊगे तो इन सभी के long forms हमने बताया है दोस्तों अगर आपने वो वीडियो वाच नहीं की होगी तो उपर आपको जो आई बटन दिखाई दे रहा होगा आप उस पर क्लिक करके सिधा वो वीडियो वाच कर सकते हो ठीक है तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं जैसे के कुछ full forms हम देखने वाले हैं दोस्तों internet related तो जैसे के आप यहाँ पर देख पाऊगे internet, http, www.com, land, van इन सभी के full forms क्या होते हैं वो हम जानने वाले हैं दोस्तों साथी साथ हम जानने वाले है meanings of dot extensions मतलब dot extensions के meaning क्या होते हैं जैसे के आप यहाँ पर देख पाऊगे dot gov, dot com, dot edu, dot fame, dot int, dot mill, dot movie इन सभी के meaning क्या होते हैं और इनका कभ यूज होता है हमारे internet access करते हैं जब website पे हम तब ठीक है तो आज की वीडियो में हम जानने आ ले हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं जैसे की internet, internet का full form है दोस्तों international network ठीक है उसके बाद में http means hypertext transfer protocol उसके बाद में आता है www means worldwide web उसके बाद में dot com means commercial मतलब के dot com का मतलब होता है दोस्तों commercial मतलब के कोई भी ऐसी website जिसे आप commercially use कर सकते हो ठीक है access कर सकते हो उसके बाद में land means local area network उसके बाद में van means wide area network तो यह कुछ full forms है दोस्तों about internet related अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आई वीडियो तो आप वीडियो को pause करके इन full forms को पढ़ भी सकते हो ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते है जैसे कि meaning of dot extensions जैसे कि dot gov means gov dot extensions जिस website के पास में लगता है दोस्तों इन में उसका वो website होती है government website means gov तीक है उसके बाद में dot com extensions जिस website पे लगता है वो होते है commercial internet sites मतलब के commercially आप उसे use कर सकते हो उस internet के sites को dot edu means education sites dot firm means business sites dot int means international institutions dot mil means military sites यह जो होती है military websites होते है ठीक है dot mil जिसके जिस website के id में dot mil लगता है वो websites ठीक है उसके बाद में dot m o b i means dot mobi means यह होती है mobile phones की sites dot n a t o means nato तो यह होते है nato sites dot n e t means internet administrative sites ok dot n o m means a personal site यह जो होती है दोस्तो पर्सनल website होती है dot org means organization sites dot store means retail business sites dot web means internet sites that is about the world wide web मतलब के dot web जिसके साथ में लगता है दोस्तों जिस extension के साथ में लगता है इंड में वो होती है internet के all about world wide websites ठीक है उसके बाद में dot travel जिस website के इंड में dot travel लगता है वो होती है travel industries की sites ठीक है उसके बाद में .in this website के सामने लगता है दोस्तों वो होती है Indian site meet India ठीक है .us means United States .uk means United Kingdom .kh means Cambodia .th means Thailand .cn means China .vn means Vietnam .au means Australia .jp means .sg means Singapore .nz means New Zealand .my means Malaysia . यह कुछ .extensions के मिनिंग्स थे दोस्तों जो मुझे आप सभी को इस वीडियो में बताने थे दोस्तों यह एक इंफर्मेटी वीडियो थी इसलिए मुझे बनानी पड़ी है ठीक है तो इस वीडियो में हम इतना ही जानेगे दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लिस लाइक कीजे दोस्तों के साथ शेयर कीजे और ऐसी और वीडियों पानी के लिए आप हमारा चानल सबस्रच कर लिए तो मैसर जल्दी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट व झाल